Hey everyone, welcome back to my channel Preeti Rana. So आज के इस video में करने जा रही हूँ white suit makeup look. So video के लास्ट तक बने रहे हमारे साथ और भी अगली इंटरेस्टिंग video देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन भी दबा दें ताकि आपको अगली video का नोटिफिकेशन मिल जाए। So let's start the video.
So makeup करने से पहले मैंने ऑलरेडी फेस क्लीन कर लिया है, तो मैं एलोवेरा जेल लगा रही हूँ एज अ प्राइमर। आप चाहें तो एलोवेरा जेल का भी यूज़ कर सकते हैं या फिर प्राइमर जो आपको बेस्ट लगता हो। आप अपने स्किन के अकॉर्डिंग आप किसी भी प्राइमर को यूज़ कर सकते हैं। सो, मुझे ये एलोवेरा जेल बेस्ट लगता है तो मैं इसको यूज़ कर रही हूँ। सो, इसको पूरे अच्छे तरीके से पूरे फेस पे लगा लेना है। Then आपको इसको थोड़ी देर सूखने देना है और उसके बाद आप इसमें जो है फाउंडेशन और मेकअप जो है लगाएं अपने फेस पर। सो the next मैं यूज़ कर रही हूँ बीबी प्लस का रोज़ क्रीम है, ये फाउंडेशन क्रीम है। सो, इसको मैं टैप टैप करके पूरे फेस पर लगाऊंगी और इसको ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से मैं पूरे फेस पर इसको लगाऊंगी। तो ब्यूटी ब्लेंडर को गीला करके इसको लगाना है और सो ब्यूटी ब्लेंडर को गीला करना ना भूलें। Then उसको अप्लाई करें फाउंडेशन को। सो, ये मैंने अपने पूरे फेस पे इसको अच्छे तरीके से लगा लिया है। आप चाहें अपने स्किन के अकॉर्डिंग कोई भी फाउंडेशन यूज़ कर सकते हैं। सो, इसको अच्छे तरीके से पूरे फेस पे लगा लेना है। Then next मैं इसके ऊपर अप्लाई करूँगी मेकअप फिक्सर। मेकअप फिक्सर को बाद में लगाना चाहिए बट मैं पहले लगा रही हूँ। सो एक्सपेरिमेंट करके देखते हैं इसमें क्या है रिस्पॉन्स। सो, मैं मेकअप फिक्सर लगा रही हूँ ये और इसको अप्लाई कर लेते हैं पूरे फेस पर। हम्म, ये लग चुका है पूरे फेस पे और इसको थोड़ी देर सूखने देना है। सो मैं ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से थोड़ा टैप टैप कर लेती हूँ फाउंडेशन और ये मेकअप फिक्सर जो है इसमें लग जाए अच्छे तरीके से। सो इसको मैंने लगा लिया है। हम्म, ये थोड़ा ठीक हो चुका है। सो नेक्स्ट मैं इसके ऊपर अप्लाई करूँगी फेस पाउडर। सो इसको पूरे अच्छे तरीके से सुखा लेना है। सो ये हो चुका है कंप्लीट। हम्म, इसको थोड़ा ड्राई होने देते हैं। सो the next मैं यूज़ कर रही हूँ ये फेस पाउडर। तो फाउंडेशन तो मैंने ऑलरेडी लगा रखा था, तो ये लगा रही हूँ मैं फेस पाउडर। तो इसको भी पूरे फेस पे अच्छे तरीके से लगाना है। Then next हम इसको लगाने के बाद अपना मेकअप स्टार्ट करेंगे पूरा। सो प्राइमर, फाउंडेशन और फेस पाउडर आपको लगाना है पहले। सो the next मैं यूज़ करूँगी काजल। सो, काजल लगाते हैं। सो, इस काजल को आप लाइनर और काजल और आईब्रो पेंसिल का भी यूज़ कर सकते हैं। तो म्यूज़िक फ्लावर लाइनर जेल है ये, तो इसको ये तीनों काम में आ जाता है, लाइनर लगाने में भी और आईब्रोज़ बनाने के लिए भी और काजल लगाने के लिए भी। तो इसमें मैं ब्राउन कलर का शेड यूज़ कर रही हूँ। सो because मेरे जो हेयर हैं वो ब्राउनिश कलर हैं तो मैं ब्राउन कलर यूज़ कर रही हूँ। सो आईब्रोज़ को अच्छे तरीके से डिज़ाइन दे देना है। सो ये कंप्लीट होने जा रहा है और थोड़ा सा यहाँ पे भी फिल कर लेते हैं, थोड़ा डार्क सा लगना चाहिए। सो ये हो चुका है कंप्लीट। ये है music eye flower gel. Hmm then next मैं यूज़ करूँगी ये रेड कलर का आई पैलेट। सो because मेरी जो सूट है वो, वो वाइट कलर की है और उसमें रेड फ्लावर बने हुए हैं। सो वाइट लगाऊंगी आई पैलेट तो अच्छा नहीं लगेगा। सो कलर कॉम्बिनेशन के अकॉर्डिंग अगर आप मेकअप करेंगे अपने ड्रेस के हिसाब से तो वो ज़्यादा बढ़िया लगेगा। सो मैं इसमें रेड कलर यूज़ कर रही हूँ। आप चाहें तो इसमें ब्राउन शेड या फिर क्रीम शेड या फिर ऑरेंज शेड भी यूज़ कर सकते हैं वाइट के साथ, तो अच्छा ही लगेगा। सो, मैंने इसमें लगा लिया है। अब मैं यूज़ कर रही हूँ ये white shimmer, because white dress है तो वाइट शिमर अच्छा लगेगा। सो, ये हो चुका है कंप्लीट। सो वाइट शेड मैं लगा रही हूँ बोथ the eyes पे। सो, ये हो चुका है दोस्तों।
सो रेड आई पैलेट के साथ आप गोल्डन या फिर वाइट और सिल्वर और ब्लैक और ब्राउन शिमर भी यूज़ कर सकते हैं, अच्छा लगेगा। बट मेरी ड्रेस जो है वाइट और रेड के कॉम्बिनेशन में है, तो मैं इसमें रेड और वाइट शिमर का कॉम्बिनेशन यूज़ कर रही हूँ। आप अपने अकॉर्डिंग कुछ भी यूज़ कर सकते हैं जो आपको बेस्ट लगे। सो ये हो चुका है आई मेकअप। सो अब मैं यूज़ कर रही हूँ लाइनर। सो लाइनर के लिए मैं ज़्यादा बोल्ड लाइन नहीं बनाऊंगी, थिन लाइन बनाऊंगी। और आज थोड़ा विंग जो है कम कम बनाएंगे, सो ज़्यादा नहीं बनाना है। सो इसी तरीके से दोनों आइज़ पे आपको विंग बनानी है अपने आइज़ पे।
सो आई मेकअप होने ही वाला है, काजल लगाना है और लाइनर लगाना है। और इसके बाद आप चाहें तो मस्कारा भी लगा सकते हैं। और आई लैशेस मैं यूज़ नहीं कर रही हूँ। सो विदाउट आई लैशेस ये आई मेकअप है। सो ये लग चुका है लाइनर। अब मैं यूज़ कर रही हूँ मस्कारा। तो दूसरी आइज़ पे भी इसी तरीके से लगाएंगे मस्कारा। सो द नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ ब्लश, ऑरेंज ब्लश। सो ये हो चुका है मेकअप। सो काजल और रह गया है, काजल और लगाना है, देन लास्ट हो गया है लगभग। सो ये हो चुका है ब्लश, ऑरेंज लिपस्टिक मैंने यूज़ करी है। सो अब मैं यूज़ कर रही हूँ white palette as a shimmer. So nose पे भी लगा लेते हैं थोड़ा सा और चिन पे भी। सो द नेक्स्ट मैं यूज़ करूँगी ये रेड कलर की लिपस्टिक। तो इसको पहले मैंने टैप टैप किया है, देन इसको लगाना है। आज मैं लाइनर नहीं लगा रही हूँ, विदाउट लिप लाइनर के है ये लिपस्टिक और ये लग चुकी है। सो काजल और रह गया, काजल भी लगा लेते हैं thin line. So both eyes पे मैं काजल लगाऊंगी अपने। और ये मेकअप मेरा हो गया है। अब रह गया है बाकी हेयर डू. सो अभी हेयर डू भी करना बाकी रह गया है, तो हेयर को कम कर लेते हैं। तो सिंपल ओपन हेयर मैं रख लेती हूँ बिकॉज सो अभी इसको कम करना है हेयर्स को। सो मेरा मेकअप तो हो चुका है और अब आपको मैं ड्रेस पहन के दिखाती हूँ कि ड्रेस कैसी है। So here is the final look. और मैंने वाइट सूट के साथ रेड कलर का दुपट्टा पहना हुआ है बिकॉज़ इसमें रेड रोजेस बने हुए हैं, तो रेड फ्लावर इसमें ज़्यादा बेस्ट लगेगा। सो ये है मेरा फाइनल लुक गाइस, कमेंट में ज़रूर बता दें मुझे।
हे एवरीवन, ये लुक आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताएं और भी इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। सो दोस्तों, मिलते हैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।